Hello friends, 50 plus free cooking courses courses की सभी रेसिपियाँ देखने के लिए आपको हमारे FREE COOKING चैनल पर जाना है। ये हमारा चैनल का होम पेज है। होम पेज से आपको प्लेलिस्ट पर जाना है। प्लेलिस्ट पर आपको सभी कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे। जो सा कोर्स आपको देखना है उस कोर्स को सिलेक्ट करना है। यह मेरा मोदक का कोर्स है, मैं मोदक के कोर्स को सिलेक्ट कर रही हूँ। इस कोर्स के अंदर आपको सभी मोदक की रेसिपियाँ देखने को मिल जाएंगी। इस तरीके से आप हमारे FREE COOKING चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर 50 plus free cooking courses courses की सभी रेसिपियाँ आसान तरीके से देख सकते हैं। ओके फ्रेंड, अब हम अपने मोदक के कोर्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। इस कोर्स की रेसिपी नंबर थर्टीन रसमलाई मोदक की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने आए हैं। रसमलाई मोदक की रेसिपी को शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी के पसंद आने पर रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए इस वीडियो में आगे देखते हैं टेस्टी टेस्टी रसमलाई मोदक कैसे बनाए जाते हैं। रसमलाई मोदक बनाने के लिए यहाँ पर मैंने मार्केट में मिलने वाली रसमलाई ली है। आज मैं अपने रसमलाई मोदक बिना एसेंस और बिना कलर के बनाने जा रही हूँ। आपको अपने मोदक में वैसा ही फ्लेवर मिलने वाला है जैसा रसमलाई को खाते समय मिलता है। मोदक बनाने के लिए मैं रसमलाई को रसमलाई के दूध से अलग कर रही हूँ। आपको अपनी रसमलाई को हल्का सा निचोड़ते हुए दूध से अलग करना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से आपको मोदक बनाने के लिए रसमलाई को अलग करना है और दूध को अलग करना है। यहाँ पर मैंने मोदक बनाने के लिए भारी तली का पैन लिया है। मोदक बनाने के लिए मैं ले रही हूँ मावा। मावे को मैंने मिक्सी में घुमा दिया था जिससे इस मावे में स्मूथ टेक्सचर आ जाए। अब मैं इस मावे को पैन में डाल रही हूँ। मावे को लो फ्लेम पर रोस्ट करना है। पहले मावा पतला होगा, उसके बाद मावा इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा।
ये देखिए फ्रेंड, एक मिनट बाद ही हमारा मावा पतला हो गया है। अब मैं मावे को और रोस्ट करूँगी जिससे मावा इकट्ठा हो जाए।
ये देखिए फ्रेंड, मावे को धीरे धीरे रोस्ट करते हुए हमारा मावा इकट्ठा हो गया है। मुझे अपने मावे को रोस्ट करने में दो से तीन मिनट का समय लगा है। आपको अपनी गैस की हीट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा समय भी लग सकता है। मावे के पूरी तरीके से इकट्ठा हो जाने के बाद अब मैं रसमलाई वाला दूध ले रही हूँ। रसमलाई वाले दूध को पैन में डालना है। दूध और मावे को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। गैस की फ्लेम लो रखनी है। दूध के मिक्स हो जाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटे हुए बादाम।
इसके बाद मैं ले रही हूँ बारीक कटा हुआ पिस्ता।
मोदक के बेस में अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद अब मोदक के बेस को अच्छे तरीके से लो फ्लेम पर रोस्ट करना है जब तक मोदक का बेस इकट्ठा ना हो जाए। ये देखिए फ्रेंड, हमारा मोदक का बेस इकट्ठा हो गया है। मुझे मोदक के बेस को इकट्ठा करने में दो से तीन मिनट का समय लगा है। आपको अपनी गैस की हीट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा समय भी लग सकता है। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ और मोदक के बेस को एक प्लेट में ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। मोदक बेस को प्लेट में चारों तरफ फैलाते हुए पूरी तरीके से ठंडा करना है। मोदक के अंदर की फीलिंग बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक रसमलाई ली है। रसमलाई के अंदर के दूध को अच्छे तरीके से निचोड़ लेना है। अब मैं इस रसमलाई को कांटे की सहायता से अच्छे तरीके से मैश करूँगी। रसमलाई को मैश करने के बाद फीलिंग को टेस्टी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ बारीक कटे हुए नट्स। यहाँ पर मैंने काजू बादाम पिस्ते लिए।
फिलिंग में थिकनेस और फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ डेसिकेटेड कोकोनट। अब मैं ले रही हूँ हरी इलायची का पाउडर, इससे फिलिंग में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इन सबको फिलिंग के साथ अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अगर आप अपने मोदक की फिलिंग में रसमलाई का फ्लेवर ज़्यादा रखना चाहते हैं तो आप अपनी मोदक की फिलिंग में रसमलाई एसेंस की एक से दो ड्रॉप मिला सकते हैं। सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स करने के बाद हमारी मोदक फीलिंग बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए फ्रेंड, हमारा मोदक बेस पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। अब मैं इस मोदक बेस को एक बाउल में कर रही हूँ। मोदक बेस को बाउल में करने के बाद मैं ले रही हूँ पाउडर शुगर। पाउडर शुगर आपको मोदक बेस के पूरी तरीके से ठंडा हो जाने के बाद ही डालनी है। पाउडर शुगर को मोदक बेस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। पाउडर शुगर के मिक्स हो जाने के बाद आपको इसे टेस्ट करना है। टेस्ट करने के बाद अगर आपको रसमलाई का फ्लेवर ज़्यादा रखना है तो आप इसमें रसमलाई एसेंस की दो से तीन ड्रॉप मिला सकते हैं। फ्रेंड्स, आप बिना रसमलाई से रसमलाई मोदक कैसे बना सकते हैं, इसकी रेसिपी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाली हूँ।
ये देखिए फ्रेंड, हमारी मोदक फीलिंग और मोदक बेस दोनों ही बनकर तैयार है। मोदक बनाने के लिए आप प्लास्टिक या मेटल दोनों में से कोई सा भी मोदक मोल्ड ले सकते हैं।
मोदक के ऊपर गार्निशिंग करने के लिए यहाँ पर मैंने बारीक कटी हुई ताज़ी गुलाब की पंखुड़ी ली है। आप सूखी गुलाब की पंखुड़ी भी ले सकते हैं। मोदक के ऊपर गार्निशिंग करने के लिए मैंने लिया है बारीक कटा हुआ पिस्ता। अब मैं मोदक बनाने के लिए थोड़ा सा मोदक बेस ले रही हूँ। मोदक बेस को राउंड शेप देने के बाद अब मैं इसके ऊपर बारीक कटा हुआ पिस्ता लगा रही हूँ। बारीक कटा हुआ पिस्ता लगाने के बाद मैं इसके ऊपर बारीक कटी हुई गुलाब की पंखुड़ियाँ लगा रही हूँ इस तरीके से। फ्रेंड, चॉप्ड पिस्ता और चॉप्ड रोज़ पेटल लगाने के बाद अब मैं इस मोदक बेस को मोल्ड के अंदर डाल रही हूँ। मोदक बेस को मोल्ड के अंदर चारों तरफ अच्छे तरीके से प्रेस करना है। मोदक के टॉप पॉइंट पर भी मोदक बेस अच्छे तरीके से लगाना है। अब मैं मोदक की खाली जगह में मोदक फिलिंग भर रही हूँ। मोदक फिलिंग आपको बहुत ज़्यादा नहीं भरनी है, थोड़ी थोड़ी भरनी है। मोदक के अंदर फिलिंग डालने के बाद अब मैं मोदक बेस से मोदक के नीचे के पार्ट को कवर कर रही हूँ। मोदक बेस से मोदक के नीचे के हिस्से को कवर करने के बाद अब मैं आपको मोल्ड के अंदर से मोदक निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा टेस्टी टेस्टी बिना कलर और बिना एसेंस के रसमलाई मोदक बनकर तैयार हो गया है। आप हमारी बताई हुई रेसिपी से आसान तरीके से रसमलाई मोदक बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं अपने मोदक बेस से और भी रसमलाई मोदक बना करके तब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, हमारे सभी रसमलाई मोदक बनकर तैयार हो गए हैं। देखने में जितने ज़्यादा ब्यूटीफुल है, खाने में भी उतने ही ज़्यादा यमी है। फ्रेंड्स, जो फ्लेवर आपको रसमलाई खाने में आता है वही फ्लेवर आपको अपने रसमलाई मोदक में खाने को मिलेगा। अब मैं अपने इन रसमलाई मोदक की प्लेटिंग करके आपको दिखाती हूँ। आप हमारे रसमलाई मोदक की रेसिपी को 200 ml या फिर 250 ml cup set दोनों में से कोई से भी कप सेट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे मोदक के कोर्स में बिना कलर बिना एसेंस के रसमलाई मोदक बनाने की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने अनुभव हमारी इस रेसिपी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, रसमलाई मोदक की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
इस कोर्स की recipe number fourteen new flavour से बनी मोदक की रेसिपी हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे। Bye bye.